गुदर आफ्टेनों क्लास आज हम थार्ट चैप्टर चाट करेंगे यह यूनिट वन का ढई बोक दो पार्ट में डिवाइड है पार्ट बी तो यह पार्ट बी में यूनिट जो वन है उसका थार्ट चैप्टर है ठीक है यह इस इन्स्टेंट मैसेजिग का मतलब क्या होता ह instant messaging means क्या करोगे आप किसी को message करोगे और वो क्या करेगा वो quick response करेगा real time में ठीक है तो अभी क्या हो रहा है जैसे modern age है यह सब क्या हो रहा है technology से लोग connect हो रहे हैं तो इसी कारण से क्या करते हैं हम लोग जो पूराने जो system होते थे जैसे की लेटर्स हैं टेलिग्राम से वह तो अभी पूरा outdated हो गया है चलता ही नहीं है तो यह भी क्या हो रहा है basically instant messaging का मतलब क्या होता है sending messages online क्या करते हो आप message को online send करते हो to the people who are connected with the message get delivered in the real time means basically क्या करते हो आप online आने के बाद after connecting to the internet आप क्या करते हो किसी को भी message send ही करते हो ठीक है आया समझ में देखो यह आप मैं आपको definition में focus करा रही हूं ठीक है instant messaging refers to the sending messages online to the people whom we are connected ठीक है जिसे से हम connected हूं ठीक है with and the message get delivered in real time यह बहुत easy topic है तो यह एक video में chapter पूरा खता हो जाएगा ठीक है तो instant messaging का definition समझाया और कोई hard and fast आपका word नहीं है इसमें बहुत simple terminology यूज क्या है बहुत simple wording है तो आपको easily समझा जाएगा आपके पस जब book आएगी ना आप इसको read करोगे तो read करने से ही आपको समझा जाएगा ओके अब instant messaging का need क्यों पढ़ा पता चला कि हम लोग क्या करते हैं किसी भी person से instantly talk करने के लिए या बात चित करने के लिए यूज करते हैं ठीक है इसका definition समझा जाया अब यह जो क्या क्या feature प्रोवाइड कराता है देखो instant messaging में सिर्फ हम message करते हैं क्या नहीं जिसकी features क्या क्या है नॉमल ही हम लोग क्या करते हैं instant messaging में देखो आप क्या करोगे सबसे पहले तो receive और send करोगे किसी भी message को instantly means documents तुरंथ ठीक documents आप send और receive कर सकते हो तुरंथ मीडिया शेयर कर सकते हो मीडिया शेयर करना मतलब audio वीडियो है फोटोस बगी रहे हैं यह सभी आप क्या कर सकते हो इवेन आप क्या कर सकते हो audio और वीडियो कॉल कर सकते हो ठीक है instant messaging का simple example जैसे आप WhatsApp यूज करते हो ठीक है तो यह सभी क्या है यह जो WhatsApp है वो किसका example है instant messaging अपते एक्जांपल है ठीक है देखो हर एक चीज का दो टर्म होता है एक advantage होता है और disadvantage होता है दो sides होते हैं ठीक है basically तो instant messaging के advantage और disadvantage पर थोड़ा सा focus करेंगे advantage में basically क्या होगा सबसे पहला advantage तो यह है कि आप instantly real time में उससे बात कर सकते हो दूसरा advantage क्या है कि आपको wait करना नहीं पड़ेगा ठीक waiting time बहुत कम है almost zero के बराबर है ठीक और बाकी जो compare to email के यह क्या है easy to operate है यह easily कोई भी use कर सकता है okay एक और advantage क्या है कि इसमें multiple conversation possible है okay और क्या है आपका एक यह है कि आपको क्या करना पड़ेगा ऐसा कोई platform dependent नहीं है ठीक है आप इसमें message करने के लिए chat करने के लिए आप WhatsApp का यूज कर सकते हो आप Facebook का यूज कर सकते हो आप अपनी computer का यूज कर सकते हो okay and the one last advantage is you get instant response your messages वह already mentioned कर ली अगर आप message करोगे तो जो जो second party है यह जो आपके जो receiver है वह उससे भी क्या करता है आपका instant आपको response मिलता है अब इसके disadvantages क्या है disadvantage में क्या है आपका सबसे पहला disadvantage यह है कि अगर आप message कर रहे हो तो जो आपको क्या है जिनके साथ आप message कर रहे हो उन दोनों को same time में क्या करना पड़ेगा online नहीं पड़ेगा the first disadvantage okay second क्या है it's not suitable for large document वाट्सप आप करते हो तो वाट्सप में क्या होता है capacity है ना जैसे 1550 MB तक का जो आप data है वो ट्रांस्मीट कर सकते हो और वी के नौट ट्रांस्मीट जीबी ओके जीबी डाटा हम लग ट्रांस्मीट नहीं कर सकते बिसीकली ठीके तो यह कुछ disadvantage है कि small size की documents है यह small size की जो मीडियास है we can easily transfer with the help of this type of app ठीक है लेकिन लाजर जो documents है उनके लिए यूज नहीं होता है फिर क्या है इसका disadvantage it is not convinced as email for the lengthy and complicated message basically आपको क्या करना जैसे complicated messages है यह lengthy messages even informal वे पर है जैसे आपको formal वे पर चैट वगर करना है तो basically आपको email ही refer करना पड़ता है ठीक है और response is not always instantaneous it means your friend should be what अगर आप वो online भी है ठीक है और आप भी online हो तो उनको क्या है आपको उस particular app पे नहीं है मतलब उस particular time में तीक अगर आपका कोई friend busy है या कुछ other work में कर मतलब engaged है तो क्या कर सकते है वो response नहीं कर सकता है तब आपको क्या करना पड़ेगा response के लिए थोड़ा सा wait करना पड़ेगा और one most important disadvantage क्या है आप लोग messages में कैसे यूज करते हैं hello क्या कर रहे हो ऐसा लिखना रहता है बेसिकली तो आप क्या लिखते हो के के या रहे जनरली इसको हर कोई यूज करता है तो यह जो abbreviation आप लोग यूज करते हो ना यह बहुत difficult होता है समझने के लिए कभी कभी इसके का अब एक चीज आती है कि आपका जो चैट है और instant messaging है उन दोनों में क्या difference है तो दोनों में ज्यादा कुछ difference नहीं है instant messaging का मतलब भी होता है online message करना या online text करना या online conversation करना same chat का मतलब भी होता है बट the difference is what देखो instant messaging करने के लिए आप क्या करोगे जिस पर जिसका contact number आपके पास है या जो नोन पर से उससे से आप messages करते हों instant messaging में बट चैट में क्या होते है चैट के लिए ऐसा कोई compulsion नहीं है कि आपको उस person का या जिस second party का क्या हो आपके पास है ठीक है तो यह बेनली इन दोनों में difference है ठीक अभी आप देखिए यह जो common instant messaging services कौन प्रोवाइड कराता है ठीक है कुछ application based service है कुछ web based services प्रोवाइड कराते हैं तो इसमें देखो जैसे Google handout है यह क्या करता है यह भी instant messaging service की facility आपको प्रोवाइड कराते हैं इन सब को आप एक एक बार रिड करोगे आपको इसली समझा जाएगा ठीक है और मेभी तो यह कुछ टर्म है उससे ता फैमिलियर हो ही पहले सही जैसे से फेस्बुक मेसेंजर है स्काइप से आप फैमिलियर हो इवन वाटसप से तो हर कोई फैमिलियर है टेलीग्राम भी चल रहा है आप लोग बहुत यूज करते हो है न तो आपकी बुक में सिर्फ एक ही एप के बारे में थोड़ा बताया है यह गूगल हैंड गाउट है यह क्या करता है आपको मैसेजिंग की फैसिलिटी ऑडियो कॉल वेडियो कॉल इन सभी की फैसिलिटी आपको परवाइट करते हैं बद कंडिशन इस वॉटकी आपके पास क्या होना जिए जिसे-जीमेल अकाउंट होता है न वैसे आपके पास गूगल आईडी या मेल है तो आप पूपस यह उस को यूज बगेर आप गूगल में लॉग इन करो या फिर आप जैसे गूगल सर्च कर सकते हो गूगल ड्राइव यूज़ कर सकते हैं तो आप जैसे जीमेल आड़ी है तो आप उसमें कैसे करोगे जीमेल आड़ी आप उपन करना नीचे में आप गूगल हैंगाउट जो उससे अटेस्ट रहता है टीक इंटीग्रेटेड रहते हैं उन लो तो बेसिकली आपके जो करोगे आपके गूगल हैंगाउट की प्रोवाइट करेगी लेकिन अगर आप साइन इन कर चुके हैं तो क्या होगा आपका नाम वहां पर आएगा दिखाती हूं जैसे इफ साइन इन ट्वील शो यूर नेम और चैट कॉंटेक्ट लेस्ट टीक है तो जैसे आप शाइन करो इस कित्रोब विद्धियल्प ओफ जीमेल ठीक है यह तो आपका किस कित्रुब था विद्धैन वोफ जीमेल अककाउट अगर आपको जीमेल अकाउट कित्रोण नहीं करना है तो आप आप सिंपली क्या कर सकते विद्धियल्प ओफ य recujemy रोजय ईकिन थ है डोगल सबसे पहले क्या करोगे आप उसके लिए URL टाइप करोगे that is http colon slash hangouts google.com ये आप जैसी टाइप करोगे इसको आप अच्छे से देखना ध्यान से मैं फोकस कर देती हूँ ये आपको ये जो URL है ये आपको क्या करना पड़ेगा टाइप करना पड़ेगा जैसी आप ये URL टाइप करोगे ये आपको क्या होगा जो hangout का window है वो open हो जाएगा ये जैसे आप देखो यहाँ पर ठीक है google hangout का window है फिर क्या होगा google hangout का window open होने के बाद आपको ये facility दिखाएगा क्या कि आप sign in करो ठीक है अगर आप already signed in हो तो आपको फिर call messages वगेरा क्या दिखाएगा लेकिन अगर आप sign in नहीं हो तो आपको sign in पहले करना पड़ेगा फिर sign in करने के बाद क्या करोगे ये जो sign in जैसी आपकी या enter की ये उसके बाद आपको क्या दिखाएगा आपका नाम अगरा आजाएगा और फिर आपको ये तीन जो आइकन बने हैं ये दिखाएगे जैसे आपको message करने तो message का call करने simply call है ये और ये जो आपका ये है क्या है video call है तो आप क्या करना चाहते हो message करना चाहते हो कि call या video call वो आप चूज कर लेना फिर इस step से आपका कर सकते हो conversation को start कर सकते हो ठीक है तो ये आपका एक example दिया है ठीक है instant messaging service का और अगर आपको ये नहीं करना है तो normally आपको इन सब के बारें पता है क्योंकि nowadays everyone is using whatsapp facebook and telegram and skype also ठीक है तो इन सब के बारें आपको पहले से पता है तो ये आपका third chapter था next class थी हम लोग next chapter start करेंगे thank you